हरि ओम तत्सत। ADHYATMA RAMAYAN अयोध्याकाण्ड चतुर्थ सर्ग। भगवान राम का माता से विदा होना तथा सीता और लक्ष्मण के सहित वन गमन की तैयारी करना। हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहे सुनहि बहुविधि सब संता। प्रभु श्री राम भी अनंत हैं, उनकी कीर्ति भी अपरंपार है। संतों ने प्रभु की कीर्ति का अलग अलग वर्णन किया है। श्री महादेव और पार्वती जी का संवाद। श्री महादेव जी पार्वती से बोले, तब महारानी सुमित्रा ने राम को देखकर संभ्रम पूर्वक महारानी कौशल्या को चेत कराकर बताया कि राम खड़े हुए हैं। राम का नाम सुनते ही उनकी बहिर्दृष्टि हुई और उन्होंने विशाल नयन राम को देख गले लगाकर गोद में बिठा लिया तथा उनका सिर सूंघकर उनके नीलकमल सदृश श्याम शरीर पर हाथ फेरा और कहा, बेटा भूख लग रही होगी, कुछ मिष्ठान खा लो। तब श्री राम बोले, माता मुझे भोजन करने का समय नहीं है, क्योंकि आज मेरे लिए यह समय शीघ्र ही दंडकारण्य जाने के लिए निश्चित किया गया है। मेरे सत्य प्रतिज्ञ पिताजी ने माता केकई को वर देकर भरत को राज्य और मुझे अति उत्तम वनवास दिया है। वहाँ मुनिवेश से चौदह वर्ष रहकर मैं शीघ्र ही लौट आऊँगा। आप किसी प्रकार की चिंता ना करें। अचानक ऐसी बात सुनकर माता कौशल्या दुख से अचेत हो गई और फिर चेत होने पर दुख सागर में उछलती डूबती दुख आतुर होकर राम से कहने लगी, हे राम, यदि सचमुच ही तुम वन को जाते हो तो मुझे भी साथ ले चलो। तुम्हारे बिना मैं आधे क्षण भी कैसे जीवित रह सकती हूँ। जिस प्रकार गो अपने अल्पवयस्क बछड़े को छोड़कर अन्यत्र कहीं नहीं रह सकती, उसी प्रकार मैं भी तुम अपने प्राण प्रिय पुत्र को नहीं छोड़ सकती। यदि राजा भरत से प्रसन्न हैं तो उन्हें राज्य भले ही दे दें, परंतु तुझ प्रिय पुत्र को वनवास की आज्ञा क्यों देते हैं? केकई को वर देकर चाहे महाराज अपना सर्वस्व दे डालें, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं, किंतु तुमने राजा अथवा केकई का क्या बिगाड़ा है? हे राम, जिस प्रकार पिता तुम्हारे गुरु हैं, उसी प्रकार मैं भी तो उनसे अधिक तुम्हारी गुरु हूँ। यदि पिता ने तुमसे वन जाने को कहा है तो मैं तुम्हें रोकती हूँ। यदि मेरे वाक्य का उल्लंघन कर तुम राजा की आज्ञा से वन को चले जाओगे तो मैं अपना प्राण छोड़कर यमपुर को चली जाऊंगी।
तब लक्ष्मण जी ने भी कौशल्या के वचन सुनकर राम जी की ओर देखकर रोष से त्रिलोकी को दग्ध करते हुए से कहा, मैं उन्मत्त भ्रांतचित और केकई के वशवर्ती राजा दशरथ को बांधकर भरत को उनके सहायक मामा आदि के सहित मार डालूँगा। आज संपूर्ण लोगों को दग्ध करने वाले काला नल के समान मेरे पौरुष को पहले वे सब लोग देख लें। हे शत्रु दमन राम, आप अभिषेक की तैयारी कीजिए। उसमें विघ्न उपस्थित करने वालों को मैं हाथ में धनुष बाण लेकर मार डालूँगा। लक्ष्मण जी ने इस प्रकार कहने पर रघुनाथ जी ने उन्हें गले पर लगा लिया। रघुश्रेष्ठ, तुम बड़े शूरवीर और मेरे परम हितकारी हो। तुम तो कुछ भी कहते हो, वह मैं सब कुछ सत्य मानता हूँ। किंतु यह उसका समय नहीं है। यह जो कुछ राज्य और देह आदि दिखाई देता है, वह सब यदि सत्य होता तो अवश्य तुम्हारा परिश्रम सफल होता। किंतु ये भोग तो मेघ रूपी वितान में चमकती हुई बिजली के समान चंचल हैं और आयु अग्नि में तपाए हुए लोहे पर पड़ी हुई जल की बूंदे के समान क्षणिक हैं। इस प्रकार सर्प के मुँह में पड़ा हुआ भी मेंढक मच्छरों को ताकता रहता है। उसी प्रकार लोग काल रूप सर्प से ग्रस्त हुए भी अनित्य भोगों को चाहते रहते हैं। कैसा आश्चर्य है कि शरीर के भोगों के लिए ही मनुष्य रात दिन अति कष्ट सहकर नाना प्रकार की क्रियाएँ करता रहता है। यदि वह समझ ले कि शरीर आत्मा से भिन्न है तो फिर भला पुरुष कैसे किसी भोग को भोग सकता है।
पिता।
माता, भाई, स्त्री और बंधु बांधवों का संयोग प्याऊ पर एकत्रित हुए जीवों अथवा नदी प्रवाह से इकट्ठी हुई लकड़ियों के समान चंचल है। यह निसंदेह दिखाई पड़ता है कि लक्ष्मी छाया के समान चंचल यौवन जल तरंग के समान अनित्य है। स्त्री सुख स्वप्न के समान मिथ्या और आयु अनंत अत्यंत अल्प है, तथापि प्राणियों का इसमें कितना अभिमान है। यह संसार सदा रोग आदि संकुल तथा स्वप्न और गंधर्व नगर के समान मिथ्या है। मूढ़जन ही इसको सत्य मानकर इसका अनुसरण करते हैं। नित्य सूर्य के उदय और अस्त होने से आयु क्षीण हो रही है तथा नित्य ही दूसरों की अवस्था, वृद्धावस्था और मृत्यु होती देखी जा रही है तो भी मूढ़ पुरुष को किसी प्रकार का चेत नहीं होता। नृत्य प्रति उसी प्रकार दिन और रात होते हैं, किंतु मूढ़मती पुरुष भोगों के पीछे ही दौड़ता रहता है, काल की गति को नहीं देखता। कच्चे घड़े में भरे हुए जल के समान आयु प्रतिक्षण क्षीण हो रही है।
और रोग समूह शत्रुओं के समान शरीर को नष्ट कर रहे हैं। वृद्धावस्था सिंगनी के समान डराती हुई सामने खड़ी है और यह मृत्यु भी उसके साथ ही चलती हुई अंत समय की प्रतिज्ञा कर रही है, प्रतीक्षा कर रही है। किंतु देह में अहम भावना करने वाला जीव इस कृमि विष्ठा और भस्म रूप शरीर को ही मैं लोक प्रसिद्ध राजा हूँ ऐसा मानता है। लक्ष्मण, तुम कुछ सोच कर बताओ कि जिसके आश्रय से तुम संसार को दग्ध करना चाहते हो, वह त्वचा, अस्थि, मांस, विष्ठा, मूत्र, शुक्र और रुधिर आदि से बना हुआ विकारी और परिणामी देह आत्मा किस प्रकार हो सकता है? हे भाई, इस देह अभिमान से युक्त पुरुष में ही संपूर्ण दोष प्रकट हुआ करते हैं। मैं देह हूँ, इस बुद्धि का नाम ही अविद्या है और मैं देह नहीं, चेतन आत्मा हूँ, इसी को विद्या कहते हैं। अविद्या जन्म मरण रूप संसार की कारण है और विद्या उसको निवृत्त करने वाली है। अतः मोक्ष कामियों को सदा विद्योपार्जन करना चाहिए। हे शत्रु दमन, काम क्रोध आदि इस साधन में विघ्न करने वाले शत्रु हैं, उनमें भी मोक्ष में विघ्न उपस्थित करने के लिए तो एकमात्र क्रोध ही पर्याप्त है, जिसका आवेश होने से पुरुष पिता, माता, सुहृद और बंधुओं का भी वध कर डालता है। मन के संताप का मूल क्रोध ही है और क्रोध ही संसार का बंधन तथा धर्म का क्षय करने वाला है। इसीलिए तुम क्रोध को छोड़ दो। यह क्रोध महान शत्रु है। तृष्णा वैतरणी नदी है, संतोष नंदनवन है और शांति ही कामधेनु है। इसलिए तुम शांति धारण करो। इससे क्रोध रूपी शत्रु का तुम पर प्रभाव ना होगा। आत्मा देह, इंद्रिय, मन, प्राण और बुद्धि आदि से पृथक तथा शुद्ध स्वयं प्रकाश, अविकारी और निराकार है। जब तक मनुष्य देह, इंद्रिय और प्राण आदि से आत्मा की भिन्नता नहीं जानते, तब तक मृत्युपाश में बंद कर संसारिक दुख समूह से पीड़ित होते रहते हैं। इसलिए तुम सर्वदा अपने हृदय में बुद्धि आदि से आत्मा को भिन्न अनुभव करो। इस संपूर्ण बाह्य व्यवहार का अनुवर्तन करो और सुख अथवा दुख रूप जैसा प्रारब्ध हो उसी को भोगते हुए चित्त में खेद ना मानो। हे रघुपुत्र, बाहर से इंद्रिय आदि द्वारा कर्तृत्व प्रकट करते हुए जो कार्य प्रारब्धवश उपस्थित हो उसे करते रहने से भी तुम बंधन में नहीं पड़ोगे। भीतर से राग द्वेष रहित और शुद्ध स्वभाव रहने के कारण तुम कर्मों से लिप्त ना होंगे। मेरे इस संपूर्ण कथन पर तुम सर्वदा अपने हृदय में विचार करो। ऐसा करने से तुम संपूर्ण संसारिक दुखों से कभी बाधित नहीं होंगे। हे माता, तुम भी मेरे इस कथन पर नित्य विचार करना और मेरे फिर मिलने की प्रतीक्षा करती रहना। तुम्हें अधिक काल दुख ना होगा। कर्म बंधन में बंधे हुए जीवों का सदा एक ही साथ रहना सहना नहीं हुआ करता। जैसे नदी में प्रवाह में पड़कर बहती हुई डोंगियाँ सदा साथ साथ नहीं चलती। माता यह चौदह वर्ष की अवधि आधे क्षण के समान बीत जाएगी। आप अब दुख को दूर करके हमें वन जाने की अनुमति दीजिए। आपके ऐसा करने से मैं वन में सुखपूर्वक रह, ऐसा कह रघुनाथ जी, श्री राम जी बहुत देर तक दंड के समान माता के चरणों में पड़े रहे। उसके पश्चात माता ने उन्हें उठाकर गोद में बैठा लिया और आशीर्वाद देकर उनकी प्रशंसा करने लगी और बोली, तुम्हारे चलते बैठते अथवा सोते समय गंधर्वों सहित ब्रह्मा, विष्णु, शिव आदि का संपूर्ण देवगण तुम्हारी सर्वदा रक्षा करें। इस प्रकार बारंबार हृदय से लगाकर माता ने राम को विदा किया। तब लक्ष्मण जी ने भी राम जी से आँखों में आनंद अश्रु भरकर गदगद वाणी से बोले, हे राम, आपने मेरा आंतरिक संदेह दूर किया है। अब मैं आपकी सेवा करने के लिए आपके पीछे पीछे चलूँगा। आप इसके लिए मुझे आज्ञा दें। हे प्रभु, आप मुझ पर कृपा कीजिए, नहीं तो मैं प्राण छोड़ दूँगा। तब श्री रघुनाथ जी ने लक्ष्मण जी से कहा, बहुत अच्छा, चलो, देरी ना करो। इसके पश्चात सीतापति भगवान राम सीता जी को समझाने के लिए चले और अपने महल में पहुँचे। तब मंद मुस्कान पूर्वक बोलने वाली श्री सीता जी ने पतिदेव को आते देख एक सुवर्ण पात्र में जल भरकर भक्तिपूर्वक उनके चरण धोए और स्वामी जी की ओर देखते हुए पूछा, हे देव, इस समय सेना के बिना ही आप कैसे आए हैं? आप प्रातःकाल कहाँ गए थे? आपका श्वेत छत्र कहाँ है? बाजों का बजना क्यों बंद हो गया और आप किरीट आदि राजोचित आभूषणों से रहित क्यों हैं? आप मंत्री और राजाओं के सहित बड़े ठाट बाट से क्यों नहीं आए? सीता जी के इस प्रकार पूछने पर श्री रामचंद्र जी ने मुस्कुरा कर कहा, हे शुभे, पिताजी ने मुझे दंडकारण्य का संपूर्ण राज्य दिया है। अतः हे भामिनी, मैं शीघ्र ही उसका पालन करने के लिए वहाँ जाऊँगा। मैं आज ही वन को जाऊँगा। तुम अपनी सास के पास जाकर उनकी सेवा में रहो। मैं झूठ नहीं बोलता। श्री रामचंद्र जी के इस प्रकार कहने पर सीता जी ने भयभीत होकर कहा, आपके महात्मा पिताजी ने आपको वन का राज्य क्यों दिया है? तब रामचंद्र जी ने उनसे कहा, हे प्रिय, महाराज ने प्रसन्नता पूर्वक केकई को वर देकर भरत को राज्य और मुझे वनवास दिया है। देवी केकई ने मेरे लिए चौदह वर्ष का वनवास मांगा था, सो सत्यवादी दयालु महाराज ने देना स्वीकार किया है। अतः हे प्रिय, मैं शीघ्र ही वहां जाऊंगा, तुम इसमें किसी प्रकार का विघ्न खड़ा ना करना। रामचंद्र जी के ऐसे वचन सुनकर सीता जी ने प्रसन्नता पूर्वक कहा, पहले मैं वन को जाऊंगी, उसके पीछे आप आना। हे राघव, मुझे छोड़कर आपको वन में जाना उचित नहीं। तब श्री राम ने प्रसन्न होकर अपनी प्रियवादिनी जानकी से कहा, मैं तुम्हें अनेकों व्याघ्रादि वन्य पशुओं से पूर्ण वन में कैसे साथ ले जाऊंगा? वहाँ मनुष्यों को खाने वाले भयंकर राक्षस हैं और सब ओर से सिंह, व्याघ्र और शूकर आदि जीव फिरते हैं। हे सुंदर कमल नयनी, वहाँ भो, भोजन के लिए कछुए और खट्टे फल मूल आदि हैं। किसी प्रकार के व्यंजन वहाँ नहीं मिलते। हे सुंदरी, वे फल भी सदा नहीं मिलते। किसी किसी समय तो बिल्कुल मन में भूखे ही रहना पड़ता है। वह दंडकारण्य ऐसे ही अनेकों दोषों से भरा हुआ है। उसमें अनेकों गुफाएं गड्ढे हैं तथा वहाँ झिल्ली और सांपों का डेरा है। इस प्रकार से वह सब चीज़ें तुम ना देख पाओगी। राम के ये वचन सुनकर सीता जी ने दुख आतुर होकर कुछ क्रोध से ओठ कपकपाते हुए बोला, मुझ पतिव्रता धर्म पत्नी को आप घर पर क्यों छोड़ना चाहते हैं? आप धर्मज्ञ और दयालु हैं, फिर अपनी अनन्य भक्ता और दोषहीना मुझ पत्नी को क्यों छोड़ते हैं? हे राम, वन में भी आपके पास रहते हुए मेरा कोई क्या बिगाड़ सकता है? जो भी फल मूल आदि आपके खाने से बचेंगे वे ही मेरे लिए अमृत के समान होंगे। उनसे संतुष्ट होकर मैं आनंद पूर्वक रहूंगी, इसमें कोई संदेह नहीं। मैं आपको किसी प्रकार का कष्ट नहीं दूंगी, बल्कि आपके कार्य में सहायता करूंगी। बाल्यावस्था में एक ज्योतिष शास्त्र विशारद महात्मा ने मुझे देखकर कहा था, तू अपने पति के साथ में वन में रहेगी। उन ब्राह्मण महोदय का वाक्य सत्य हो, मैं अवश्य ही आपके साथ वन में चलूंगी। एक बात और कहती हूँ, उसे सुनकर आप मुझे वन को ले चलिए। आपने बहुत से ब्राह्मणों के मुख से बहुत सी रामायणें सुनी होंगी।
इनमें से किसी में भी क्या सीता के बिना राम जी वन को गए हैं? अतः मैं आपकी पूर्णतया सहायिका होकर अवश्य आपके साथ चलूँगी। यदि आप मुझे छोड़कर चले जाएंगे तो मैं अभी आपके सामने ही अपने प्राण दे दूंगी। तब श्री राम ने सीता जी का ऐसा दृढ़ निश्चय देखकर कहा, हे देवी, तुम शीघ्र ही मेरे साथ वन को चलो। ये हार आदि संपूर्ण आभूषण वशिष्ठ जी की स्त्री अरुंधति को दे दो। हम अपना संपूर्ण धन ब्राह्मणों को देकर वन को चलेंगे। ऐसा कह भगवान राम ने लक्ष्मण जी द्वारा भक्तिपूर्वक ब्राह्मणों को बुलवाया और रघुकुल केतु भगवान राम ने प्रसन्नतापूर्वक सैकड़ों गोओं के झुंड, बहुत सा धन, दिव्य वस्त्र और आभूषण कुटुंबी तथा विद्वान और शील संपन्न ब्राह्मणों को दिए। सीता जी ने अपने मुख्य मुख्य आभूषण अरुंधति जी को दे दिए और अपनी माता के सेवकों को भी राम ने बहुत सा धन दिया। इसी प्रकार अपने अंतःपुरवासी सेवकों, पुरवासियों, देशवासियों और ब्राह्मणों को भी उन्होंने बहुत सारा धन दिया। इधर श्री लक्ष्मण जी ने भी अपनी माता सुमित्रा को कौशल्या जी को सौंप दिया और अपने हाथ धनुष लेकर राम के सामने खड़े हो गए। इसके बाद राम, लक्ष्मण और सीता जी सब महाराज दशरथ के पास आए। सहस्त्रों कामदेवों के समान सुंदर श्याम शरीर वाले भगवान राम, सीता और छोटे भाई लक्ष्मण के सहित अपनी कांति से दसों दिशाओं को प्रकाशित करते हुए धीरे धीरे राजमार्ग से चले। उस समय जो पुरवासी और जनपदवासी लोग कुतूहलवश आनंदमयी दृष्टि से उनकी ओर देख रहे थे, उनके देखते हुए अपने चरण स्पर्श से संपूर्ण संसार को पवित्र करते हुए वे अपने पिता के घर पहुँचे। इति श्री मद ADHYATMA RAMAYAN उमा महेश्वर संवादे अयोध्याकाण्डे चतुर् चतुर्थ सर्ग समाप्त। मंगल भवन या मंगल हारी, द्रवौ सो दशरथ अजिर बिहारी।